नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है हमारे YouTube channel के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस नए वीडियो में हम आपको दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस के बीच आईपीएल के 69वें मुकाबले की पूरी हाईलाइट बताएँगे। बताएँगे कि काफ़ी रोमांचक चले मुकाबले में किस टीम ने बाजी मारी। दोस्तों ये तो आपको बताएँगे इस वीडियो में आगे, लेकिन इससे पहले अगर आप भी IPL 2022 के सबसे बड़े फ़ैन हैं और चाहते हैं कि आपकी फेवरेट टीम ही IPL 2022 की चैंपियन टीम बने तो इस वीडियो को लाइक कर दें। और और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर खबर जल्दी से आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, आपको बता दें कि दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस का आईपीएल का मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया। इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस के कप्तान ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। दोस्तों, आपको बता दें कि इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स को हर हाल में जीतना था, क्योंकि अगर दिल्ली कैपिटल्स इस मुकाबले में हार जाती तो वो प्लेऑफ से बाहर हो जाती। जी हाँ दोस्तों, उसके अलावा अगर हम मुंबई इंडियंस की बात करें तो आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस पहले ही प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है और इस मुकाबले को मुंबई इंडियंस जीतना चाह रही थी, वो आईपीएल का एक सम्मानजनक अंत कर पाए। दोस्तों, आपको बता दें कि इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स के ओपनर बल्लेबाज डेविड वार्नर नहीं चल पाए, वो सिर्फ़ पाँच रन बना के पवेलियन लौट गए, जबकि पृथ्वी शॉ ने भी चौबीस रनों का योगदान दिया। दोस्तों, तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए, पहले ही गेंद पे आउट हो गए। उन्हें जसप्रीत बुमराह ने रोहित शर्मा के हाथों कैच आउट कराया और पवेलियन भेज दिया। तो जबकि दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत ने थर्टी रनों की पारी खेली, वहीं एस खान भी दस रन बना पाए। दोस्तों, इस मुकाबले में दिल्ली की तरफ़ से रोवमैन पॉवेल ने शानदार प्रदर्शन दिखाया, उन्होंने 43 रनों का पारी खेला, उन्हें जसप्रीत बुमराह ने ही बोल्ड करके पवेलियन भेजा। जबकि दोस्तों, अक्षर पटेल के भी 19 रन आखिर में योगदान साबित हुए दिल्ली कैपिटल्स के लिए, जिसके वजह से दिल्ली कैपिटल्स ने 20 ओवर के अंत में सात विकेट खो के 159 रन बनाए। जब वहीं दोस्तों, अगर हम मुंबई इंडियंस की गेंदबाजी की बात करें तो इस मुकाबले में जसप्रीत बुमराह ने शानदार गेंदबाजी दिखाई। उन्होंने चार ओवर में छह दशमलव दो पाँच के छह दशमलव दो पाँच की इकोनॉमी से पच्चीस रन दिए, जबकि तीन विकेट उनके हाथ लगी। वहीं दोस्तों, आर सिंह को भी दो सफलता मिली, हालाँकि वो काफी महंगे भी साबित हुए। दोस्तों, इनके अलावा डी सैम्स और एम मार्कंडे को एक एक सफलता मिली। दोस्तों, आपको बता दें कि सत्तर रनों का पीछा करने उतरी मुंबई इंडियंस की शुरुआत काफी खराब हुई। उनके कप्तान रोहित शर्मा दो रन बना के पवेलियन लौट गए। वहीं दोस्तों, ओपनर बल्लेबाज ईशान किशन ने कुछ हद तक मुंबई इंडियंस की पारी को संभाला, उन्होंने अड़तालीस रनों की पारी खेली। वहीं दोस्तों, डेवाल्ड ब्रेविस भी सैंतीस रन बनाए और उन्होंने भी अच्छा पारी खेला।